हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपके साथ एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करने वाला हूं जिससे हम में से बहुत सारे लोग, खास करके वो लोग जो 40 साल की उम्र पार कर गए हैं, परेशान रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, कमर के चारों तरफ फैट का जमा हो जाना और पेट निकल आना एक ऐसी प्रॉब्लम है जिससे आजकल हर एक दूसरा इंसान परेशान है। लेकिन आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसे सिंपल, इफेक्टिव और scientifically proven tips बताने वाला हूं, कुछ ऐसी स्ट्रेटजीज शेयर करने वाला हूं जो कि बहुत तेज़ी से, इनफैक्ट पहले ही दिन से आपके वज़न को घटाना शुरू कर देंगे। और अच्छी बात यह है कि इस तरह से वज़न घटाने से आपको किसी भी तरह की कोई कमज़ोरी नहीं होगी। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी टिप्स के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, ये बात हम सभी लोग जानते हैं कि उम्र बढ़ने के साथ साथ हमारा METABOLISM स्लो होने लगता है और इसी वजह से धीरे धीरे हमारा वज़न बढ़ने लगता है। लेकिन कई लोगों में ओवरऑल वज़न बढ़ने के साथ साथ ख़ास करके पेट के चारों तरफ फैट जो है वो ज़्यादा ही जमा हो जाता है, जिससे तोंद निकलने लगती है। ओवरऑल वेट की जहाँ तक बात है तो आपके METABOLISM के सुस्त होने से ये बढ़ता है, लेकिन belly fat आपके अंदर बहुत सारे दूसरे रीज़न से भी बढ़ सकता है। हार्मोनल चेंजेस की वजह से, बुरे लाइफस्टाइल की वजह से और हमारे इंटरनल ऑर्गन्स के चारों तरफ जमा फैट की वजह से आपका पेट जो है वो बढ़ सकता है। लेकिन चाहे आपका पेट कितना भी क्यों ना बढ़ गया हो, चाहे आप कितने भी मोटे क्यों ना हो गए हों, it's never too late to make a positive change. तो टिप नंबर वन है च्यू योर फूड प्रॉपरली, यानी खाने को अच्छी तरीके से चबा चबा कर खाना। वेल, आप सोच रहे होंगे कि खाने को अच्छी तरह चबाने का weight loss से क्या रिलेशन है। दोस्तों, हमारे खाने का डाइजेशन मुंह से ही शुरू हो जाता है। हमारे मुंह में मौजूद सलाइवा में कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो कि खाने में मौजूद स्टार्च को मुंह में ही डाइजेस्ट करना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा खाने को अच्छी तरीके से चबा चबा कर खाने से पेट में इसके डाइजेशन में भी बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। दोस्तों, हमारे बड़े बूढ़ों की एक कहावत है, शायद आपने सुनी होगी, कि आपको अपनी आंतों से वो काम नहीं कराना चाहिए जो आपके दांतों के करने का है। अगर ऐसा आप करेंगे तो आपकी सेहत कभी भी अच्छी नहीं रहेगी और आपका वजन भी बढ़ेगा, पेट भी बढ़ेगा। इसलिए खाने को इतनी देर तक मुंह में चबाएं जिससे कि ये लिक्विड जैसा बन जाए। खाने को देर तक चबा चबा कर खाने से एक और अहम फायदा आपको ये होता है कि आपके ब्रेन को ये समझने के लिए कि आपका पेट भर गया है या नहीं, पूरा टाइम मिल जाता है, जिससे आप जो है वो ओवर ईटिंग करने से भी बच जाते हैं। टिप नंबर दो, always eat a balanced diet, यानी हमेशा अच्छा और बैलेंस्ड खाना लें। दोस्तों, सही तरीके से weight loss करने के लिए एक वेल बैलेंस्ड डाइट को फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अक्सर लोग weight loss करने के लिए खाना पीना या तो बिल्कुल ही छोड़ देते हैं या फिर खाने में से फैट और कार्बोहाइड्रेट को लेना बिल्कुल बंद कर देते हैं। लेकिन साइंटिफिक स्टडीज़ से अब ये बात जो है वो जाहिर हो चुकी है कि ये weight loss का सही तरीका नहीं है। weight loss के लिए आपको एक बैलेंस्ड डाइट लेना चाहिए जिसमें होल ग्रेन भी हो, लीन प्रोटीन भी हो, हेल्दी फैट्स भी इसमें होने चाहिए, फाइबर भी इसमें होना चाहिए और बहुत सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स भी इसमें होने चाहिए। इसके अलावा अपने रूटीन में कुछ स्पेशलाइज्ड चीज़ों को, जैसे कि चिया सीड्स को, लेमन वाटर को, ग्रीन टी को और एप्पल साइडर विनेगर को भी रेगुलरली लेने से आपको वज़न घटाने में काफ़ी मदद मिलेगी। वैसे इन चीज़ों में से भी अगर हम खास करके बात करें तो एप्पल साइडर विनेगर एक बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी है, जो कि आपके बॉडी के METABOLISM को बूस्ट करके, हंगर पैंग्स को कम करके और एक्सेस फैट को बर्न करके वज़न को, खासतौर से आपके belly fat को बहुत तेज़ी से घटाता है। लेकिन दोस्तों, जब भी आप एप्पल साइडर विनेगर मार्केट से ख़रीदें तो आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि ये अनफिल्टर्ड हो, अनपॉस्चराइज्ड हो और इसमें मदर ऑफ विनेगर ज़रूर होना चाहिए, तभी सही मायनों में आपको इसका पूरा फ़ायदा मिल पाएगा। मैंने पहले भी एप्पल साइडर विनेगर के बारे में कई वीडियोस में बताया है और इन वीडियोस में बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट करके पूछा कि उन्हें कौन सा एप्पल साइडर विनेगर लेना चाहिए, कौन सा अच्छा होता है। तो आज मैं आपको एक रिलायबल और इफेक्टिव एप्पल साइडर विनेगर के बारे में भी बता देना चाहता हूं, जिसका नाम है Vansaar 45 plus metabolism booster. Vansaar 45 plus metabolism booster एक अनफिल्टर्ड और अनपास्चराइज्ड एप्पल साइडर विनेगर है। ये स्पेशली बना है प्रीबायोटिक्स और मदर ऑफ विनेगर के गुणों के साथ, जो आपके METABOLISM को बूस्ट करके और गट हेल्थ को इम्प्रूव करके बढ़ती उम्र में भी वजन बढ़ने से रोकता है। इसको लेने से ये आपकी एपेटाइट को भी सप्रेस करता है, जिससे बार-बार और ज़्यादा खाने की आपकी आदत जो है वो कम होने लगती है। इसमें मौजूद प्रीबायोटिक्स गट हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं और इसके अलावा खाने में मौजूद फैट के पेट में एब्जॉर्प्शन को ये कम करता है। साथ ही साथ ये आपके डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है, जिससे जो भी कुछ आप खाते हैं वो इजीली डाइजेस्ट हो जाता है और उसमें से जो फैट का एब्जॉर्प्शन है बॉडी में वो कम हो जाता है। इस प्रोडक्ट को दोस्तों 100% कोल्ड प्रेस्ड एप्पल से बनाया जाता है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स को प्रिजर्व किया जा सके और आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिल सके। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए इसे आप रोज़ाना दिन में दो टाइम यूज़ करें। यूज़ करने के लिए सबसे पहले इसकी बोतल को अच्छी तरीके से आप शेक कर लें और उसके बाद 15 एम एल ये एप्पल साइडर विनेगर आप एक ग्लास गुनगुने पानी में मिला के सुबह सुबह खाली पेट और रात को खाना खाने के करीब आधा घंटे के बाद ले लें। इसे लेने के बाद आप साफ पानी से कुल्ला करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमेशा जब भी इसको आप लें तो हमेशा पानी में मिलाकर ही यूज़ करें। इसके अलावा अगर आप प्रेग्नेंट हैं या फिर लैक्टेटिंग मदर हैं तो इसे लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें। दोस्तों, Vansaar 45 plus metabolism booster एक 100% नेचुरल प्रोडक्ट है जो आपकी बॉडी में सुस्त हो चुके METABOLISM की वजह से बढ़ने वाले फैट को रोकता है, वजन को घटाता है। इसके बारे में अगर आप और ज़्यादा जानना चाहते हैं या इसको परचेज करना चाहते हैं तो सभी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे। वहां से क्लिक करके आप इसके बारे में और ज़्यादा जान भी सकते हैं और चाहें तो इसको परचेज भी कर सकते हैं। चलिए अब आते हैं अपने टिप नंबर तीन की तरफ, जो कि है इंटरमिटेंट फास्टिंग।
दोस्तों, इंटरमिटेंट फास्टिंग आपको सुनने में बहुत ही फैंसी सा, बहुत ही मॉडर्न सा वर्ड लग सकता है, लेकिन हमारे यहाँ आयुर्वेदिक कल्चर में इसको हजारों सालों से प्रैक्टिस किया जाता रहा है। इंटरमिटेंट फास्टिंग का मतलब Dieting करना या भूखा रहना नहीं होता है। ये बेसिकली एक ईटिंग पैटर्न है जिसमें आप शाम होते ही खाना खा लेते हैं और फिर अगले दिन सुबह सूरज उगने के बाद कम से कम 16 घंटे के अंतराल के बाद आप खाना खाते हैं। इंटरमिटेंट फास्टिंग पर की गई बहुत सारी स्टडीज से पता चला है कि इससे मोटापा कम होता है, आपकी मेटाबॉलिक हेल्थ इंप्रूव होती है और कुछ स्टडीज में तो यहाँ तक कहा गया है कि इससे आपकी उम्र भी बढ़ती है। इंटरमिटेंट फास्टिंग के कई सारे पैटर्न्स होते हैं। इसके बारे में ज़्यादा जानने के लिए आप मेरी ये वाली वीडियो ज़रूर देखें। इसमें आपको इंटरमिटेंट फास्टिंग के बारे में पूरी डिटेल से जानकारी मिल जाएगी। इस वीडियो का जो लिंक है वैसे वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। मैं आपके कन्वीनियंस के लिए इसको वहाँ पर डाल दूंगा। तो इस वीडियो के बाद ये वाली वीडियो भी ज़रूर देखिए ताकि आपको इंटरमिटेंट फास्टिंग के बारे में पूरी जानकारी मिल जाए और आप इसको प्रैक्टिस कर सकें। Tip number four, cut down on sugar. दोस्तों, वाइट शुगर एक तरह का जहर है जिससे आप जितना ज़्यादा बच सकें उतना ही आपके लिए अच्छा है। शुगर में किसी भी तरह का कोई प्रोटीन, कोई विटामिन, कोई मिनरल, कोई फैट, कोई फाइबर बिल्कुल भी नहीं होता है। इसमें सिर्फ और सिर्फ कैलोरीज होती हैं जो कि हमारी बॉडी में दोगुनी तेज़ी से वज़न को बढ़ाती हैं। इसलिए कोशिश करें कि मीठा आप बिल्कुल भी खाना बंद कर दें, चाय भी फीकी पिएं। यकीन मानिए दोस्तों, सिर्फ एक शुगर छोड़ने से आप कई किलो वज़न बिना कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट किए बड़ी आसानी से घटा सकते हैं और शुगर छोड़ने से जो आपका वज़न घटता है वो आसानी से वापस भी नहीं आता है। लेकिन अगर मीठे के बिना आपका काम नहीं चलता है, आप बहुत ही शौकीन हैं, तो चीनी की जगह आप गुड़, खांड या शहद या फिर धागे वाली मिश्री को इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे इन्हें भी ना लें तो ज़्यादा आपके लिए बेहतर होगा। और हाँ, अगर आपको मीठा खाने का कभी ज़्यादा ही मन करे तो आप अपने पास ड्राइड बेरीज़ रखिए, जैसे कि ब्लैक बेरीज़ हैं, ब्लूबेरीज़ हैं, क्रैनबेरीज़ हैं। इन्हें खाने से आपके मीठे खाने की जो क्रेविंग है वो कम हो जाएगी और इनमें कैलोरीज बहुत कम होती हैं। बहुत सारे विटामिन्स, बहुत सारे प्रोटीन्स होते हैं, बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, तो आपकी सेहत को तो फ़ायदा करेंगे, आपके मीठे की क्रेविंग को तो कम कर देंगे, लेकिन आपके वज़न को ये चीज़ें नहीं बढ़ाएंगी। हमारा लास्ट टिप यानी टिप नंबर पाँच है लिमिटिंग योर सॉल्ट इनटेक। दोस्तों, हमारी बॉडी में सिर्फ फैट की वजह से ही मोटापा नहीं बढ़ता है, कई बार एक्सेस वाटर रिटेंशन की वजह से भी हम मोटे दिखाई देते हैं। नमक खाने से बॉडी के टिश्यूज़ में वाटर रिटेंशन होने लगता है, इसलिए अगर आप नमक खाना कम कर देंगे तो इससे बॉडी में ये जो वाटर रिटेंशन है धीरे-धीरे कम होने लगेगा, आपकी बॉडी हल्की होने लगेगी और टिश्यूज़ में मौजूद एक्सेस वाटर आपकी बॉडी से फ्लश आउट होने लगेगा।
नमक कम करने के लिए आप अपनी सब्जियों में जितना भी नमक डालते हैं उसे करीब आधा कर दीजिए। सलाद के ऊपर से कभी भी आप टेबल सॉल्ट मत डालिए। इसके अलावा नमकीन बिस्किट, नमकीन सेव या बाकी जो जितने भी स्नैक्स जो नमकीन होते हैं उनको आप बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कीजिए। और हाँ, अगर हो सके तो नॉर्मल नमक की जगह पिंक हिमालयन सॉल्ट यानी सेंधा नमक का आप इस्तेमाल कीजिए। दोस्तों, इन पांच टिप्स के अलावा दो और इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जिनका आपको ख्याल रखना है। पहला ये कि आपको किसी भी तरह का प्रोसेस्ड, रेडी टू ईट और पैकेज्ड फूड बिल्कुल नहीं खाना है। और दूसरा ये कि आपको किसी भी फ्राइड फूड को नहीं खाना है, चाहे वो घर में बना हो चाहे वो बाहर बना हो। हाँ, वंस इन ए वाइल आप थोड़ा बहुत कभी ज़्यादा दिल करे तो खा सकते हैं, लेकिन वो भी तब जब वो घर में बना हुआ हो। बाजार का फ्राइड फूड आपको बिल्कुल भी नहीं छूना है। दोस्तों, इन आसान से टिप्स को फॉलो करके आप पहले ही दिन से अपनी बॉडी को एक हेल्दी ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ मोड़ सकते हैं, अपने वजन को घटा सकते हैं और Belly Fat को भी कम कर सकते हैं। और हाँ, सिर्फ वजन ही नहीं, इन टिप्स की मदद से आप सैकड़ों छोटी बड़ी बीमारियों से भी अपने आप को बचा सकते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ तो नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और सभी के साथ शेयर भी कीजिए। दोस्तों, हमारे चैनल को लाखों लोग देखते हैं लेकिन बहुत ही कम लोग उसको सब्सक्राइब करते हैं। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो चैनल को, वीडियोस को देखते तो हैं, उससे नॉलेज तो हासिल करते हैं, पसंद भी करते हैं, लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है। और अगर आप ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं, हमारे चैनल के पेड मेंबर बनना चाहते हैं तो वो भी आप नीचे ज्वाइन वाला बटन दबाकर बन सकते हैं। इस समय आपको स्क्रीन पे जो लिस्ट दिख रही है ये उन सब्सक्राइबर्स की है जिन्होंने हमारे इस चैनल को ज्वाइन कर रखा है, हमारे चैनल के पेड मेंबर्स हैं और मंथली एक छोटी सी रकम देके हमारे इस चैनल को सपोर्ट करते हैं हमें ग्रो करने के लिए। आप भी चाहें तो इस लिस्ट में शामिल हो सकते हैं, नीचे ज्वाइन का बटन दबा दीजिए। चलिए, इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.